Welcome back to history info. दोस्तों, आज हम Nauraspur आए हैं। Nauraspur यानी नया शहर। इसे Ibrahim आदिल Shah टू ने 1599 में बसाया था। यहाँ पर तीन महलात हैं, उसमें से हम एक महल तो आपको बताए हैं, तगनी महल। आज हम थोड़ा सा Sangeet Mahal को कवर करेंगे, क्योंकि Sangeet Mahal काफ़ी सारे यूट्यूबर ने दिखाया और सब लोग यहाँ पर जो भी टूरिज्म आते हैं तो Sangeet Mahal देखते हैं। उसके बगल में ही एक Nari Mahal है, उसको आज हम कवर करेंगे। इस Sangeet Mahal और सारे यहाँ के जो भी महलात हैं, नवाब शवाज खान नामी एक नोबल पर्सनालिटी थे जो minister under Ibrahim Adil Shah two के ज़माने के, उन्होंने इसकी कंस्ट्रक्शन की जिम्मेदारी ली थी। और यहाँ पर तकरीबन बीस हज़ार लोग वर्कर और नोबल्स यहाँ पर काम किए हैं, मतलब कंस्ट्रक्शन के काम किए हैं। ये काफ़ी खूबसूरत शहर बसने वाला था Bijapur से भी। यहाँ पर कई महलात वगैरह बनने वाले थे। ये देखिए, ये Sangeet Mahal के बाजू के ये पोर्टयार्ड है, पोर्ट वाल है। और ये है दोस्तों Nari Mahal. Nari Mahal Nari Mahal एक लेडीज के, औरतों के लिए बनाया गया महल है। ये काफ़ी खूबसूरत है। इसके बाउंड्री वॉल्स जो हैं, कंपाउंड वॉल काफ़ी हाइटेड हैं, क्योंकि यहाँ के अंदर में कोई आ ना सके या कोई देख ना सके, इसलिए इस तरीके से इसको बनाया गया है। Nari Mahal में भी एक सामने एक बड़ा सा वाटर पाउंड है और रहने के लिए, नहाने के लिए यहाँ पे इंतजामात हैं। ये देखिए, उसका अंदर का एंट्रेंस गेट है, इसी के बाहर में ही मेन गेट है। ये काफ़ी बड़ा महल है। ये देखिए, इस वीडियो में एक बड़ी सी कमान है, जैसे कि गगन महल और Sangeet Mahal में है। उस कमान के पीछे ही दो एंट्रेंस हॉल और उसके लेफ्ट और राइट साइड में बेडरूम्स थे। लेफ्ट साइड में टॉयलेट्स यानी बाथरूम वगैरह थे। उसके कुछ अभी भी निशानात मौजूद हैं, आगे हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। ये देखिए लेफ्ट साइड के वो बेडरूम्स वगैरह। ये था वो हॉल, मेन एंट्रेंस हॉल।
ये काफ़ी टूटे फूटे हालत में है, अभी कुछ गिने चुने या अवशेष इसके बचे हैं। एक बहुत खूबसूरत सा महल बना था, मगर Malik Ambar ने इसको तोड़ डाला उस ज़माने में। ये देखिए वो टॉयलेट्स यहाँ पे मौजूद है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही आगे वीडियो बनाकर दिखा सकें। ये देखिए वो बाथरूम्स, यहाँ पर अभी भी इनलेट आउटलेट के पाइप्स वगैरह मौजूद हैं। दोस्तों Bijapur लोग आएँ और इस तरह के मकामात देखें।